Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR Tutorials में। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, एट स्टैंडर्ड के लिए हम पूरा सिलेबस ऑलरेडी पढ़ा चुके हैं, लेकिन हमने एक्सरसाइज Concept Solutions भी पढ़ाना शुरू किया है और हम आ चुके हैं चैप्टर नंबर 12 के ऊपर, जिसमें हम Introduction to Acid and Base का एक्सरसाइज का Concept Solutions पढ़ेंगे। तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन है जो ऑब्जेक्टिव टाइप्स होते हैं, उसका सॉल्यूशंस प्लस आपको उसका कॉन्सेप्ट समझाया जाएगा। तो ध्यान से वीडियो को देखना। लेकिन अगेन एक चीज मैं बोलना चाहूंगा आप लोग के लिए, क्योंकि आप लोग के लिए ही मेहनत किया जा रहा है एंड इतने सालों से किया गया है, तो एक रिक्वेस्ट ये है कि आप जब हमारे वीडियोस देखते हैं, चाहे वो एक्सरसाइज Concept Solution हो या फिर हमारे लेक्चर वीडियो हो, तो प्लीज अपने दोस्तों को भी शेयर करके बताओ, क्योंकि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनको नहीं पता है कि JR Tutorials पे आके फ्री में पूरा क्वालिटी कंटेंट पढ़ा जा सकता है और इतना अच्छे से पढ़ा जा सकता है कि आप टॉप भी कर सकते हो अपने एग्जाम्स में। तो जरूर से अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा हमारे वीडियोस को, ठीक है। साथ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज, हमने JR Tutorials का एप्लीकेशन बना दिया है, उस पर कंटेंट्स आने शुरू हो गए हैं, तो प्लीज जाइए JR Tutorials का एप्लीकेशन जिन्होंने भी डाउनलोड नहीं किया है वो जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड करो, उसको रजिस्टर करो और फिर लॉग इन हो जाना। टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आप उधर से भी अच्छी तरीके से पढ़ाई कर सकते हो और अच्छे मार्क्स लेके आ सकते हो। इंस्टाग्राम यूज करते हो तो मुझे फॉलो कर लेना, ये मेरा आईडी है, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे question number 1, identify the acid and base. देखो ये चैप्टर जो है बहुत ज्यादा ही सिंपल है, इसमें हम लोग को बस एसिड है कि बेस है वो बताना है, और बहुत सारे ऐसे चीजें हैं जो हमें लेक्चर्स के दौरान मैंने आपको पढ़ाई थी, तो अगर आपको याद आ रहा होगा तो इसका सवाल का जो जवाब है आप बहुत इजीली आंसर जो है वो दे पाओगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 1, जो कि है दोस्तों आइडेंटिफाई वेदर एसिड और अल्कली। अल्कली का मतलब क्या होता है दोस्तों? बेस। ये मैंने आपको पढ़ाया हुआ ऑलरेडी। अल्कली और अल्कली का मतलब होता है बेस, एसिड तो आपको पता ही है। अब पहला क्वेश्चन ये पूछा है कि ये आपका सॉल्यूशन है, ये लिटमस है। अब लिटमस कौन सा ऐसा है जो यहां पे डालने के बाद, अब, अब आप देखो यहां पे, अब ऐसा कौन सा सॉल्यूशन है जिस, जिसमें मैं लिटमस डालू तो वो फिनोफ्थेलिन आएगा, ये मिथाइल ऑरेंज आएगा, और वो एसिड है कि बेस है वो हम लोग को बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहां पे लिखा है नो चेंज, ठीक है। तो लिटमस पेपर नो चेंज कब होगा? जब आप एक चीज जानते हो कि हमारा जो ब्लू लिटमस पेपर होता है, ठीक है, तो जो ब्लू लिटमस पेपर होता है दोस्तों वो फिनोफ्थेलिन में जब जाता है, हम, हम लोग अगर देखो फिनोफ्थेलिन एक ग्लास में लेना, और ये मैंने आपको पढ़ाया है, एक्सपेरिमेंट करके दिखाया नहीं लेकिन मैंने पढ़ाया हुआ है कि अगर आप ब्लू लिटमस लेते हो, क्या लेते हो, ब्लू लिटमस लेते हो, और उसको अगर फिनोफ्थेलिन में डालते हो, फिनोफ्थेलिन एक लिक्विड होता है, इंडिकेटर जिसको बोलते हैं, उसमें अगर डालते हो लिटमस पेपर को तो उसका कलर चेंज नहीं होगा, नो चेंज होगा। लेकिन वही ब्लू लिटमस पेपर अगर मिथाइल ऑरेंज में अगर डालोगे, blue litmus paper methyl orange में डालोगे तो ऑरेंज जो होगा वो कलर कन्वर्ट होके किसमें हो जाएगा, रेड कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। ऑरेंज कन्वर्ट इनटू रेड, किसमें हो जाएगा, वो लाल कलर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। मतलब इन शॉर्ट क्या हो रहा है दोस्तों, ठीक है, मिथाइल ऑरेंज में डालने के बाद जो लिटमस पेपर है वो क्या हो रहा है, ऑरेंज जो था वो रेड में कन्वर्ट हो जा रहा है। तो इससे क्या पता चला कि वो एसिड है कि बेस है। तो ऑब्वियसली जब कोई चीज रेड हो जाती है तो वो क्या होती है, एसिड होती है।
ये मैंने आपको पढ़ाया, लाल मतलब खतरा और खतरा मतलब एसिड, तो जब लाल हो गया तो समझ जाना कि वो एसिड है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, कौन सा लिटमस पेपर है, फिनोफ्थेलिन में डालने के बाद क्या होगा, और इसमें क्या लिखा है, ऑरेंज कलर टर्न्स रेड। यहां पे क्या लिखा है, ऑरेंज कलर जो है वो रेड हो रहा है, तो यहां पे भी सेम क्या हो जाएगा, ब्लू लिटमस पेपर आएगा, ठीक है। ब्लू लिटमस डालने के बाद फिनोफ्थेलिन में उसका कोई कलर चेंज नहीं होता, नो चेंज आ जाएगा। और ये भी ऑरेंज जब रेड में कन्वर्ट हो जा रहा है, मतलब ये भी क्या है, एसिड है, ठीक है। हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये भी जो है वो एसिड है। अब यहाँ पे red litmus paper turn blue, तो रेड लिटमस पेपर जब ब्लू होता है तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि फिनोफ्थेलिन में डालने के बाद वो कलरलेस जो फिनोफ्थेलिन होता है वो कन्वर्ट हो जाता है, कलरलेस टू पिंक में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि जब रेड लिटमस पेपर ब्लू हो रहा है तो आपका फिनोफ्थेलिन में डालने के बाद वो जो है कलरलेस से क्या हो जाएगा, पिंक हो जाएगा। और वही अगर मिथाइल ऑरेंज की बात करूं तो वो मिथाइल ऑरेंज जो था वो किसमें हो जाएगा, ऑरेंज कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, ऑरेंज टू किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कलर येलो में हो जाएगा, ठीक है। ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है। और इसका मतलब ये है कि अगर वो येलो हो रहा है तो वो एक बेस है, यानी एक अल्कली है, करेक्ट है। तो इस प्रकार ऐसे कई सारे क्वेश्चंस आएंगे हमारे ये चैप्टर के अंदर। अगर टेक्स्ट बुक खोल के देखोगे तो ये चैप्टर के अंदर वो जो कॉलम्स दिए हुए उसको आप याद कर लो कि कौन सा कलर कैसे चेंज होता है, लिटमस का एसिड में डालने में क्या होता है, बेस में डालने में क्या होता है, और ये मैंने पढ़ाया हुआ है। तो आप जाओ हमारे वीडियो देखो, इस चैप्टर का लेक्चर वीडियो जो हमने बनाया है वो देखो, आपको और अच्छे से समझेगा। जिन्होंने नहीं देखा होगा उनको, पर जिन्होंने देखा होगा तो इसको ये ईजी लगा होगा, बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, write the chemical names from the given formula. Given formula दिया है, बस उसका आपको केमिकल नेम बताना है यार। One of the easiest example, इतना इजी है कि आप सोच भी नहीं सकते। सबसे पहला यहाँ पे H2SO4, क्या होता है ये H2SO4, sulphuric acid, बस नाम याद रखना है, सल्फ्यूरिक एसिड याद रखना। H2SO4 का मतलब होता है सल्फ्यूरिक एसिड। अगला है CaOH twice, ये होता है दोस्तों कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड नाम याद रखो बस, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। Ca मतलब कैल्शियम, OH मतलब हाइड्रोक्साइड, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। फिर तीसरा है HCl, ये भी एक एसिड है, मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये क्या है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है। अगला है NaOH, देखा आपने NaOH देखा है, Na sodium OH hydroxide मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड, बहुत इजी है, बस नाम याद रख लो, एग्जाम में आया तो बिंदास लिख सकते हो, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। अगला है KOH, K का मतलब होता है दोस्तों पोटेशियम और OH मतलब हाइड्रोक्साइड, मतलब ये हो जाएगा दोस्तों पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। कितना इजी है, देखो कितना मजा आ रहा है कराने में, और आप लोगों को पढ़ने में भी उम्मीद करता हूं बहुत अच्छी तरीके से याद हो जाएगा, कोई परेशानी आप लोग को नहीं होगी, ठीक है। तो टेंशन बिल्कुल मत लेना, बहुत अच्छी तरीके से और इजी तरीके से हम आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं। अब अगला है देखो यहाँ पे NH4 मतलब अमोनियम होता है और OH मतलब हाइड्रोक्साइड, तो ये हो जाएगा दोस्तों अमोनियम, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, बहुत ईजी है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, करेक्ट, समझ में आ गया? सिंपल है। तो अगर आपको कोई पूछेगा, कोई भी केमिकल फॉर्मूला दिया दिया हो सकता है और वही केमिकल फॉर्मूले से बस आपको उसका नाम बताना है। तो बहुत सारे केमिकल्स होते हैं, उसका नाम याद रख लो। कभी-कभी क्वेश्चन ऐसा भी आता है एग्जाम में कि आपको ये दिया रहेगा, आपको सल्फ्यूरिक एसिड दिया रहेगा और आपको बोलेगा इसका केमिकल फॉर्मूला लिखो। तो सल्फ्यूरिक एसिड का क्या है, H two S O four, calcium hydroxide नाम दिया रहेगा और आपको बोलेगा कि इसका केमिकल फॉर्मूला लिखो, तो क्या है, C A O H twice, ठीक है। तो ये आपको लिखना है, सी ए ब्रैकेट में ओ एच और आगे दो है, मतलब C A O H twice बोलते हैं, ट्वाइस मतलब दो, ठीक है। समझ में आ गया? तो ऐसे आपको दिए रहेंगे तो आपको याद करना है, ठीक है। समझ में आ रहा है? कमेंट आप कर सकते हो, कमेंट करके बता सकते हो क्या चीज है, ठीक है। आप चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। आप देखो अगला क्वेश्चन क्या है, select the proper word given in the bracket and fill in the blanks. Fill in the blanks लिखना है हम लोग को इस ब्रैकेट में से। तो सबसे पहले main constituent of acid. Acid में क्या होता है, मैंने आपको जब पढ़ाया था एसिड में, मैंने आपको पढ़ाया था तो आपको याद होगा कि एसिड कब पता चलता है कि एसिड है, जब उसके अंदर H plus ion present होते हैं। और कोई भी चीज बेस या फिर अल्कली कब होता है, जब उसके अंदर OH माइनस यानी हाइड्रोक्साइड आयंस प्रेजेंट होते हैं। तो हमारा आंसर डायरेक्ट हो जाएगा। तो main constituent of acid is nothing but H plus, option में भी दिया हुआ है, तो H plus ions, H plus ions is the answer. Main constituent of alkali, alkali का मतलब होता है बेस, याद रखना, अल्कली को ही हम लोग बेस बोलते हैं। तो इसका मेन कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होता है बेस का, हमको पता है क्या होता है, OH माइनस, हाइड्रोक्सिल आयंस, ठीक है। आगे आंसर दो का। तीसरा क्वेश्चन क्या पूछा है, टार्टरिक एसिड। टार्टरिक एसिड क्या होता है, तो मैंने आपको पढ़ाया था कि एसिड के कई सारे प्रकार होते हैं, ठीक है। ऑक्सैलिक एसिड होता है, टार्टरिक एसिड होता है, सिट्रिक एसिड होता है, ठीक है ना, एसिटिक एसिड होता है, there are so many types of acid, ठीक है। लेकिन एक चीज मैंने आपको पढ़ाया था कि एसिड में मेन दो टाइप होते हैं, एक एसिड जो होता है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है और एक एसिड होता है बहुत ज्यादा वीक होता है। जैसे मैंने आपको पढ़ा था सल्फ्यूरिक एसिड बहुत स्ट्रांग होता है, सल्फ्यूरिक एसिड केमिकल इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है, ठीक है। इंडस्ट्रीज जो होती है ना उसमें सल्फ्यूरिक एसिड यूज किया जाता है अलग-अलग चीजें बनाने के लिए। वो आपको क्वेश्चन आंसर्स में भी होगा, क्वेश्चन आंसर्स में नहीं करा रहा हूं, वैसे भी आप उसको लर्न कर लोगे। लेकिन क्वेश्चन आंसर्स में एक क्वेश्चन है कि सल्फ्यूरिक एसिड इंडस्ट्रीज में कैसे यूज किया जाता है। तो सल्फ्यूरिक एसिड इतना ज्यादा यूजफुल है कि उससे डाई बनाया जाता है, उससे बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस करवाए जाते हैं लेदर इंडस्ट्रीज में, ऐसे हर जगह सल्फ्यूरिक एसिड का केमिकल इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल होता है और इसीलिए बहुत हैवी होता है, बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है। और दूसरा टाइप का जो एसिड होता है वो होता है वीक एसिड, बहुत हल्का होता है, जैसे कि एग्जाम्पल है टार्टरिक एसिड। तो ये क्या है, एक वीक एसिड है, ठीक है, वीक एसिड है। टार्टरिक एसिड कहां से मिलता है, जो हम ये खाते हैं ना, इमली खाते हो, इमली, इमली is tamarind, तो टैमरिंड में मिलता है टार्टरिक एसिड। जब आप खाते हो तो आपको खट्टा लगता है ना, वो खट्टा क्यों लगा, क्योंकि उस, आपके मुंह के अंदर एसिड आ गया, कौन सा वाला, इमली वाला, तो वो टार्टरिक एसिड वीक एसिड है, इससे आपका जीभ जलेगा नहीं, ठीक है, नहीं तो स्ट्रॉन्ग एसिड खाओगे जल जाएगा, ठीक है, ओके, खाना मना है। Match the pair, match the pair बहुत सिंपल है, टैमारिंड बोला है, टैमारिंड जैसे अभी अभी मैंने पढ़ा है, tamarind is nothing but the tartaric acid, ठीक है। कर्ड क्या होता है, खट्टा होता है, लेकिन कर्ड में एक बैक्टीरिया होता है लैक्टोबैसिलाई, ठीक है। अब लैक्टोबैसिलाई से इसमें आपको समझ में आ जाएगा कि मैं किसकी बात कर रहा हूं, that is lactic acid. तो आपको मैंने पढ़ाया था कि दूध जब दही में कन्वर्ट होता है तो दूध में होता है लैक्टोज, और लैक्टोबैसिलाई बैक्टीरिया की वजह से वो लैक्टोज लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है और वो एसिड की वजह से उसको खट्टापन मिलता है। तो कर्ड का हो जाएगा लैक्टिक एसिड, कर्ड का क्या हो जाएगा दोस्तों, लैक्टिक एसिड हो जाएगा। समझ में आ रहा है। अब लेमन जो होता है, ये याद रखना, लेमन नींबू में सिट्रिक एसिड प्रेजेंट होता है, ये आप याद रख सकते हो।
लेमन में क्या होता है? Citric acid. और एक और चीज जो मैं ये क्रॉस क्वेश्चन करा रहा हूं, मतलब मैच द पेयर में मैं ऐसा लाइन खींचता हूं, आप लोग को एग्जाम में वैसा नहीं करना है, आपको टैमरिंड के सामने ऐसा डैश डालना है और लिखना है उसका आंसर टारटारिक एसिड, ऐसा लिखना है, समझ जाओ। ये मैच मैं आपको करके दिखा रहा हूं जस्ट आंसर बताने के लिए, लेकिन आप लोग वैसा मत करना, नहीं तो आप बोलोगे कि सर आपने वो मैच करके बताया था, वो तो बच्चे लोग करते हैं दूसरी तीसरी की ऐसा लाइन मैच करके। तो ये आपको मैं क्यों बता रहा हूं, मैं आंसर बता रहा हूं, लेकिन आपको एग्जाम में टैमरिंड के सामने टार्टरिक, कर्ड के सामने आप लोग का आ जाएगा लैक्टिक एसिड, लेमन का क्या है सिट्रिक, तो लेमन के सामने सिट्रिक एसिड लिखना है। और लास्ट है विनेगर, मैंने आपको पढ़ा था विनेगर पता है अचार में डालते हैं, आप चाइनीज खाते हो चाइनीज, तो इसमें ना पानी जैसा एक बॉटल वो लोग भर के रखते हैं और उसको चाइनीज में ऐसा डालते हैं, थोड़ा सा दो चार बूंद डालते हैं खट्टा करने के लिए, तो वो होता है दोस्तों एक एसिड, कौन सा? एसिटिक एसिड, तो वो विनेगर होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा एसिटिक एसिड, ठीक है, याद रखना, याद रहेगा, vinegar is nothing but the acetic acid, acetic acid उसमें रहता है, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये कुछ मैच द पेयर्स थे जो आपको एग्जाम्स में आ सकते हैं, तो जरूर से इसको पढ़ लेना, प्रैक्टिस कर लेना, करेक्ट, याद रहेगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन क्या है चलो देखते हैं। ट्रू और फॉल्स से बहुत ज्यादा ही सिंपल है और इससे ज्यादा सिंपल तो मुझे लगता नहीं कोई भी चीज हो सकती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है ट्रू और फॉल्स में, oxides of metal are alkaline in nature. Metals के जो ऑक्साइड होते हैं, मेटल्स मतलब कोई भी हो सकता है, जैसे मैग्नीशियम एक मेटल है, इसका ऑक्साइड मतलब मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है। फेरस एक मेटल है, इसका ऑक्साइड मतलब फेरस ऑक्साइड। एल्यूमिनियम एक मेटल है, इसका ऑक्साइड मतलब Al2O3। तो ऐसे ये क्या होते हैं, उसके ऑक्साइड्स होते हैं। अब ये ऑक्साइड्स बोला है कि अल्कलाइन होते हैं, मतलब बेसिक इन नेचर होते हैं। तो क्या मैग्नीशियम ऑक्साइड बेसिक है? यस, बिल्कुल बेसिक होता है। मतलब ये जो आंसर है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ऑक्साइड्स ऑफ मेटल और अल्कलाइन नेचर, ये आंसर बिल्कुल सत्य है, मतलब ट्रू आंसर आएगा इसका, ठीक है। अगला क्वेश्चन है सॉल्ट इज एसिडिक। नमक जो होता है, नमक, क्या नमक एसिडिक है? नमक खाते हो, ठीक है, नमक एसिडिक है क्या नहीं? पहली बात तो नमक क्या होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है, और हाइड्रोक्साइड जहां पे आ गया मतलब ये OH आ गया, तो OH किसमें होता है, बेस में होता है ऑब्वियसली, ठीक है ना, बेस में होता है ना, तो ये बेस है यानी एक अल्कली है, ये क्या है, अल्कली है, तो ये एक एसिड नहीं है, तो इसका आंसर क्या है, फॉल्स। आंसर क्या आ जाएगा, फॉल्स, कि ये एसिड नहीं है भैया, ये बेसिक है, अल्कली है, बेस। नेक्स्ट है metal corrodes due to salt. Metal जो है, जो लोहा होता है, कोई भी मेटल होता है दोस्तों, क्या वो नमक के वजह से करोजन होता है उसका? तो यार ये आंसर बिल्कुल सही है। जैसे लोखंड है, लोखंड, लोखंड के ऊपर रस्ट पकड़ता है, तो वो रस्ट कैसे पकड़ता है, because of the नमी and the salts present in the atmosphere in the things. तो इसका आंसर हो जाएगा metal due to salt, that is nothing but the true. इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू, ठीक है। एंड एक लास्ट है कि सॉल्ट्स आर न्यूट्रल, तो बिल्कुल सही जवाब है, सॉल्ट जो है वो न्यूट्रल होते हैं, तो ये भी बिल्कुल सत्य आंसर है। न्यूट्रलाइजेशन पढ़ा है कि नहीं? When acid and base react with each other it forms a salt and water. तो सॉल्ट एंड वाटर फॉर्म हो रहा है, मतलब सॉल्ट एक न्यूट्रल चीज है, वाटर एक न्यूट्रल चीज है, समझ में आ रहा है? तो सॉल्ट आर न्यूट्रल बिल्कुल सत्य आंसर है, सही जवाब है। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर एट कंप्लीट, ठीक है, समझ में आ गया। अब चलते हैं हम एक और क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। चलो फटाफट से देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, classify the following substance into acidic, basic and neutral. मतलब हम लोग को तीनों क्या है, एसिड है कि बेसिक है कि क्या है ये बताना है। तो सबसे पहले मैं तीन कॉलम बना लेता हूं, एक बना लेता हूं मैं एसिडिक, दूसरा बना लेता हूं मैं बेसिक और एक तीसरा बना लेता हूं मैं न्यूट्रल। और इसके अंदर ही हम लोग बॉक्स बना के आंसर जो है वो लिख लेंगे, ठीक है। समझ में आ रहा है? चलो लाइन खींच देता हूं मैं। हाँ, अब इसके अंदर हम लोग चीजें लिखते हैं, चलो फटाफट से। सबसे पहले बोला है HCl। HCl क्या है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड, एसिड होता है ना, तो HCl मेरा एसिड है, HCl आ गया। दूसरा है NaCl, sodium chloride, नमक। नमक क्या होता है? नमक न्यूट्रल, अभी अभी पढ़ा ना सॉल्ट इज न्यूट्रल, तो NaCl एक न्यूट्रल चीज है, ठीक है। उसके बाद है MgO, magnesium oxide. Magnesium oxide क्या है? ये एक मेटल का ऑक्साइड है, तो ये क्या होता है? ऑब्वियसली ये भी अल्कलाइन होता है, मतलब magnesium oxide is nothing but basic, alkaline मतलब बेसिक होता है, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड इज बेसिक, ठीक है। अगला है KCl, पोटेशियम क्लोराइड, तो potassium chloride is nothing but also a salt, ठीक है। पोटेशियम क्लोराइड क्या होता है दोस्तों? ये एक सॉल्ट होता है, मतलब ये भी न्यूट्रल रहेगा, तो KCl ये क्या है? न्यूट्रल। उसके बाद है H2SO4, ये होता है सल्फ्यूरिक एसिड, तो ये एक एसिड है ना H2SO4, ठीक है। उसके बाद है HNO3, सिल्वर नाइट्रेट, ये तो और खतरनाक एसिड है। HNO3 क्या है दोस्तों? ये एक बहुत ही ज्यादा डेंजरस एसिड है जिसको हम लोग सिल्वर नाइट्रेट बोलते हैं, ठीक है ना, sorry sorry not silver nitrate, nitric acid बोलते हैं, माफ करना मेरे मुंह से, सिल्वर AgNO3, ठीक है ना, AgNO3 सिल्वर नाइट्रेट होता है, HNO3 होता है दोस्तों दैट इज नाइट्रिक एसिड, ठीक है, नाइट्रिक एसिड होता है, माफ करना मुझे, ठीक है, HNO3 नाइट्रिक एसिड एसिडिक होता है, करेक्ट। उसके बाद है दोस्तों यहाँ पे H2O, पानी क्या होता है? पानी, पानी ऑब्वियसली जैसे मैंने आपको पढ़ाया था सॉल्ट एंड वाटर न्यूट्रलाइजेशन से बनते हैं, मतलब पानी भी आपका क्या है? न्यूट्रल है, H2O पानी न्यूट्रल होता है। उसके बाद है Na2CO3 that is sodium bicarbonate, तो सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि is nothing but the baking soda, ठीक है, सोडियम कार्बोनेट है, सोडियम कार्बोनेट इज आपका बेसिक हो जाएगा, मतलब Na2CO3, ठीक है, this is nothing but the sodium carbonate. तो ये कुछ आंसर्स थे जो आप देख पा रहे हो, हमने क्लासीफाई कर लिया कि कौन सा एसिड है, कौन सा बेस है, कौन सा बेस मतलब अल्कली और कौन सा आपका न्यूट्रल है, तो ये हमने क्लासीफाई कर दिया। ऐसे कई सारे और क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं, तो बहुत ज्यादा सिंपल होता है, तो आपको कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है, आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना है, इसको फॉलो करके जाओ, इसको पढ़ के जाओ, इसमें से कई सारे क्वेश्चंस आ सकते हैं। और जो बचे हुए गिव रीजंस है, क्वेश्चन आंसर्स है, इसको आप अच्छी तरीके से अपने नोट्स में से पढ़ लो, जितना हो सके पढ़ाई पे फोकस करो और कॉन्सेप्ट क्लियर करो। तो चलो इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है जिसका नाम है introduction to acid and base, इसका एक्सरसाइज का कॉन्सेप्ट सॉल्यूशन हमने पढ़ा दिया है। अब अगला लेक्चर जब आएगा उसमें और एक न्यू चैप्टर का एक्सरसाइज कॉन्सेप्ट सॉल्यूशन पढ़ाएंगे और कुछ ही दिनों के अंदर आपका बचा कुचा चैप्टर सब कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन बस एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग के लिए हम बहुत सारी चीजें प्लान कर रहे हैं एप्लीकेशन के ऊपर, तो उसमें आप सपोर्ट जरूर से करना, एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना, उसमें रजिस्टर अपने आईडीज और अपने जो ईमेल आईडी वगैरह है वो डाल के एकदम सिक्योर हो जाओ और लॉग इन कर लो उसको, बहुत अच्छी तरीके से मजा आएगा, ठीक है। तो चलो आज के लिए इतना। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, और अगर पहली बार आए हो चैनल पे, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.